दोस्तो आज डेविड मिलर के खिलाफ कप्तान रिश्यप पंत ने एक ऐसा रिव्यू लिया जिस पर डेविड मिलर भी हरान रह गे और अमपायर ने तो उस बॉल को वाइड करार दे डाला दरसल ये सब कुछ हुआ जब मैच इंडिया की पकड से दूर हो चुका था और अटरवे ओवर में एक बाहर जाती गेंद को डेविड मिलर मिस कर बैठी लेकिन विकेट के पीछे से रिश्यप पंथ ने जूड़धार अपील की अमपायर ने पंथ की अपील को इग्नोर किया और वाइड करार दिया लेकिन पंत ने यहां तुरंथ डिरेस का इस्तमाल कर लिया जब थर्ड अंपायर इसे चक कर रहे थी तब रिश्यप पंत लगातार डेविड मिलर से बाचित कर रहे थी कि तुम्हारे बैट का एज लगा है और मिलर साफ मना कर रहे थी और बाद में मिलर बिलकुल सही साबित हुए और उन्हें नाट आउट करार दिया गया क्योंकि बैट गीन से दूर था और मिलर ने साउथ अफरीका को शांदार जीत दिला दी